और ये खबर बहुत ज़ादा हैम हो जाती है क्योंकि दावा ये किया गया है कि रूसी सेना ने कोनोटोफ को घेर लिया है ये दावा योकरीन की तरफ से किया गया है इससे पहले के तस्वीरे और भी सामने आई थी लेकिन अब जो बड़ी खबर आ रही है वो योकरीन के लिहाद से अच्छी नहीं है खबर ये है कि राजधानी कीव की तरफ लगाता रूसी सेना बढ़ रही है रूसी सेना ने कोनोटोफ को घेर रखा है ये ऐसा योकरीन ने दावा किया है और साती योकरिन की तरफ से ये भी कहा जा रहा है कि कीव की तरफ रूसी सेना आगे बढ़ रही है तो ये बड़ी जानकारी बड़ी ख़बर क्योंकि अगर राजधानी कीव पर रूस का कबजा हो जाता है तो फिर योकरिन के सामने मजबूरिया हो जाएं घुटने टेकने की और आज ये कहा जा रहा है कि राजधानी कीव में रूसी सेना प्रवेश कर सकती है तो लगातार युद जो है वो बढ़ता जा रहा है दोनों सेनाओं के बीश में आक्शन हो रहा है उसके बाद रिटैलेशन भी देखने को मिल रहा है लेकिन इन सब के बीश में जो बड़ी जानकारी निकल कर आ रही है वो ये कि अब राजधानी कीव की तरफ भी रूसी से ना बढ़ती जा रही है ये तस्वीर हम आपको दिखा रहे है तबाही की तस्वीरे ये है इसे पहले ही यूकरिन ने दावा किया कि हमने रूस के पांच रड़ाखों विमानों को मार गिरा है था पचास सेनिकों को मार गिरा है था